नमस्कार मित्रों, कैसे हैं आप सब लोग? आशा करता हूं आप सभी स्वस्थ और सानंद होंगे। प्रत्येक दिन की तरह उपस्थित हूं आज फिर से एक जबरदस्त वीडियो में आप लोगों के समक्ष। के आर चौकसी ने, के आर चौकसी एक बहुत बढ़िया ब्रोकरेज फर्म है, एनालिस्ट फर्म है, इन्होंने एक रिपोर्ट जारी की है कि नवंबर के महीने में, अभी जो नवंबर बीता है, तो जितनी एसेट मैनेजमेंट कंपनियां हैं उन्होंने सबसे ज्यादा खरीदारी किन स्टॉक्स में की है। तो आपको इसको दो तरह से मैं बताऊंगा। सबसे पहले तो मैं आपको दिखाऊंगा वो लिस्ट कि सबसे ज्यादा किन स्टॉक्स में खरीदारी हुई है, और फिर ये बताऊंगा पंद्रह पंद्रह ऐसे stock large cap, mid cap और स्मॉल कैप के जिनका एवरेज प्राइस क्या है जिस पर वो खरीदे गए हैं। म्यूचुअल फंड्स ने जिस एवरेज प्राइस पे खरीदा है, आमतौर पे वो प्राइस एक फेयरली वैल्यूड प्राइस माना जाता है। तो इससे आपको पता चलेगा कि आज के डेट में, आज के मार्केट में जो भी स्टॉक्स आपने अगर खरीदे हैं, क्या आपने उसको सही वैल्यूएशन पर खरीदा है, और अगर नहीं खरीदा है तो अभी भी अपॉर्चुनिटी है कि आप उस वैल्यूएशन के आसपास जाए तो खरीद सकते हैं। तो ये आपको एक कॉन्फिडेंस देगा कि म्यूचुअल फंड्स ने इन एवरेज प्राइसेस पे खरीदारी की है। एक और भी जो सीख मिलती है, मैं जो आपको बताना चाहूँगा कि जितने भी स्टॉक्स म्यूचुअल फंड्स ने खरीदे पिछले नवंबर में, मैंने अभी उनका एक डिटेल्ड स्टडी किया तो मैंने ये पाया कि बहुत सारे स्टॉक्स उस प्राइस से काफ़ी नीचे आ गए हैं। तो इसका मतलब ये नहीं है कि कभी भी आ, कोई व्यक्ति हमेशा सही होता है। म्यूचुअल फंड्स के पास एक अपनी ज़बरदस्त रिसर्च टीम होती है, तमाम तरह का जोरदार रिसर्च करने के बाद ही वो किसी स्टॉक में पोजीशन बनाते हैं। तो डिस्पाइट that अगर मार्केट कंडीशंस अच्छे नहीं हैं तो वो नीचे गिर सकते हैं। और ऐसा केवल म्यूचुअल फंड्स के साथ नहीं होता, जो बड़े-बड़े स्टार इन्वेस्टर्स हैं, राकेश झुनझुनवाला की तरह, राधा किशन दमानी की तरह, उनका भी स्टॉक कई बार रेड में, कई बार क्या बहुत बार रेड में होता है, और finally they emerge victorious just because of their patience. क्योंकि पेशेंस जो है वो इस स्टॉक मार्केट का सबसे बड़ा एसेट है आपका। आपका एसेट वो नहीं है जो पैसा आपने लगाया है, आपका एसेट है कि आपने कितना पेशेंस के साथ उसको होल्ड किया है। कई सारे स्टॉक्स जो हैं ऑलरेडी अपने उस प्राइस से भी नीचे आ गए हैं, काफ़ी नीचे आ गए हैं जिस प्राइस पर म्यूचुअल फंड्स ने उनमें खरीदारी की है। ये जो मेरा वीडियो है कोई स्टॉक स्पेसिफिक नहीं है, लेकिन ज़्यादातर ऐसे स्टॉक्स हैं इनमें जो सबसे ज़्यादा पॉपुलर हैं और जिनमें म्यूचुअल फंड्स ने एक अच्छी खरीदारी की है नवंबर में। तो जाहिर है ये सारे स्टॉक्स हमारे लिए भी एक नज़ीर बनते हैं, एक एग्जाम्पलर बनते हैं कि हम भी इनमें इन्वेस्ट कर सकते हैं, करने की सोच सकते हैं। मैं ये नहीं कह रहा हूं कि आप इन्वेस्ट कर लीजिए मेरा वीडियो देख, लेकिन ये आपको एक एग्जाम्पल पेश कर सकता है कि किन प्राइसेस पर, किन स्टॉक्स पर बाजार इस समय सबसे ज्यादा फोकस कर रहा है, म्यूचुअल फंड सबसे ज्यादा खरीदारी कर रहे हैं, तो हमारे लिए भी वो एक एग्जाम्पल की तरह पेश होता है। देखिए सबसे पहले टॉप फोकस, यहाँ पर गौर करिए, जो हेडिंग है वो देखिए गौर से, holding movement of top asset management company for November K R Choksey. तो नवंबर में जो होल्डिंग का मूवमेंट हुआ है वो कैसे हुआ है, के आर चौकसी ने ये रिपोर्ट जारी की है, जैसा कि मैंने बताया आपको। Top focus companies increase new positions, तो नए पोजीशंस किन्होंने क्रिएट किए हैं और कितना ज्यादा क्रिएट किए हैं। देखिए Reliance Industries, GSPL Gujarat state Petronet और मैंगलोर रिफाइनरी एंड पेट्रोनेट। उन प्राइसेस से काफ़ी नीचे स्टॉक इस समय मिल रहे हैं और ये तीनों स्टॉक, आपको पता है ओमिक्रॉन वायरस का जो मिनेस था ये दिसंबर में आकर ज़्यादा बढ़ा है, नवंबर में इतना नहीं था, तो उस समय ये हायर प्राइसेस पे थे और ऑयल उसके बाद गिरा है और ऑयल के गिरने के बाद इस समय इन तीनों ही स्टॉक्स में, जो कि ऑयल के स्टॉक्स हैं, एनर्जी के स्टॉक्स हैं, इनमें एक बढ़िया करेक्शन हो चुका है। एंड आई फील स्ट्रांगली कि अगर इन स्टॉक्स में आप पैसा लगाएंगे तो मुझे लगता है आने वाले समय में एक बेहतरीन गेन देने में सक्षम होंगे। यहाँ पर अट्ठासी हज़ार छः सौ छियासठ करोड़ इतने का इन्होंने खरीदारी किया है, 88,000 करोड़ के आसपास। फिर देखिए नेक्स्ट है बैंक्स में, थीम है बैंक्स। बैंक्स में देखिए कौन कौन से बैंक्स इन्होंने खरीदे हैं, Axis bank, ICICI bank, HDFC bank, IndusInd bank. Top के छह बैंक में से आप देख रहे हैं चार बैंक, कोटक महिंद्रा का नाम यहाँ पर नहीं है और एसबीआई का नाम यहाँ पर नहीं है, लेकिन इनमें भी देखिए सतासी हजार करोड़ की परचेजिंग इन्होंने की है बैंक्स। और उसके बाद देखिए टेक्नोलॉजी के शेयर्स हैं, पीबी फिनटेक, पॉलिसी बाजार और पेटीएम, एचसीएल टेक और इन्फोसिस, इनमें भी लगभग 51,000 करोड़ के आसपास इन्होंने खरीदारी की है। देखिए आप एक पेन और कॉपी लेके बैठिए, क्योंकि मैं स्टॉक स्पेसिफिक कोई जानकारी इस वीडियो में नहीं दे रहा हूं। यहाँ बहुत सारे स्टॉक्स की बात करूंगा जिससे आपको पता पड़ेगा कि किन स्टॉक्स में सबसे ज्यादा खरीदारी म्यूचुअल फंड्स ने की है और किन प्राइसेस को हम फेयर मान सकते हैं। एक बार फिर से मैं इस बात को दोहरा रहा हूं। देखिए उसके बाद इन्होंने एफएमसीजी में देखिए गो फैशंस, हिंदुस्तान यूनिलीवर, आईटीसी और डाबर, इन चारों में सबसे ज्यादा खरीदारी की है और यह है सत्ताईस हजार करोड़ के आसपास। और हेल्थ में यानी कि फार्मा में देखिए सन फार्मा, इप्का लैब और बिंदो फार्मा और ग्लेनमार्क फार्मा, इनमें सबसे ज्यादा खरीदारी की है सोलह हजार करोड़ के आसपास। ऑटो सेक्टर में देखें तो Mahindra and Mahindra, Bajaj auto, Hero MotoCorp और टाटा मोटर्स, लगभग सोलह हजार करोड़ के आसपास की खरीदारी यहां भी है, थोड़ा सा नीचे। फैशन में देखें तो नाइका, ट्रेंट, पेंटालून्स और कार ट्रेड, इनमें इन्होंने खरीदारी की है लगभग चौदह हजार करोड़ के आसपास। तो Eicher Motors, Bharat Forge, ABB India और एसजेएस इंटरप्राइज, ये प्रोड्यूसर मैन्युफैक्चरिंग है, ये छिहत्तर सौ सतहत्तर सौ करोड़ के आसपास यहाँ पर भी इन्होंने खरीदारी की है। तो इसमें मैं बताऊंगा आपको Latent View, Info Edge, Bharti Airtel, Tata Communication, Vodafone, Indus Towers. Media में देखिए Zee Entertainment, Sapphire Foods, Sun TV और देवयानी इंटरनेशनल, इनमें जोरदार खरीदारी की है इन्होंने। अडानी पोर्ट, इंटरग्लोब एविएशन और कंटेनर कॉरपोरेशन, ब्लू डार्ट, ये लॉजिस्टिक्स वाले में चार स्टॉक है जिनमें सबसे ज़्यादा खरीदारी हुई है। और Hindustan Aeronautics, M T A R, Sterlite Technology और एडिंगटन, ये सारे स्टॉक मैं हमेशा बताता रहा हूँ। इनमें एम टी ए आर को मैंने कवर नहीं किया है, अदरवाइज सारे स्टॉक्स को मैं कवर कर चुका हूँ और कभी ना कभी इन पर वीडियो बनाकर बताया है। तो इनमें भी ये चार स्टॉक्स इलेक्ट्रॉनिक टेक्नोलॉजी में भी खरीदे गए हैं। अब चलते हैं जिस एवरेज प्राइस पे म्यूचुअल फंड्स ने खरीदारी की है और जो एवरेज प्राइस हमारे लिए भी एक एग्जाम्पल है कि उसके फेयर वैल्यू के आसपास हमें खरीदना चाहिए। अब ऐसे तमाम फेयर वैल्यूज़ की बात करूंगा हर एक स्टॉक की। देखिए लिस्ट तो वैसे काफ़ी लंबी है, कुछ प्रोमिनेंट लार्ज कैप स्टॉक्स जो हैं वो मैंने लगा लिए हैं यहाँ पर। इनमें देखिए फेयर प्राइसेस क्या क्या हैं। रिलायंस इंडस्ट्रीज़ को एवरेज प्राइस पे खरीदा गया है twenty four hundred zero seven, चौबीस सौ सात रुपये पर। एक्सिस बैंक को खरीदा गया है छः सौ सत्तावन पर, आईसीआईसीआई बैंक को सात सौ चौदह पर, सेवन हंड्रेड फोर्टीन पर, एचडीएफसी बैंक को चौदह सौ चौरानवे पर और इन्फोसिस को सत्रह सौ चौदह पर, सेवनटीन हंड्रेड फोर्टीन पर। अब इन पांच स्टॉक को आप देखिए, रिलायंस इंडस्ट्रीज इसके बाद 2407 के बाद गिरकर एक्चुअली ये 2250 के आसपास भी गया था, ठीक है, और अभी वहाँ से बाउंस बैक करके थोड़ा ऊपर आया है। और एक्सिस बैंक को देखिए, ये 667 पर ट्रेड कर रहा है इस समय, वापस उसी प्राइस पर आपको मिल रहा है जो नवंबर में खरीदा गया है, जिस प्राइस पर लगभग। आईसीआईसीआई बैंक 714 पर खरीदा था, इस समय लगभग सात सौ सत्ताईस रुपया सेवन ट्वेंटी सेवन के आसपास मिल रहा है। यानी कि अपॉर्चुनिटी अभी गई नहीं है थैंक्स टू द मार्केट, क्योंकि ओमिक्रॉन की वजह से मार्केट गिर गया था। अगर मार्केट न गिरता तो इस समय इन स्टॉक्स में भी बढ़िया आग लगी होती। एचडीएफसी बैंक को देखिए 1494 पर खरीदा गया है, इस समय लगभग 1439 के आसपास मिल रहा है। यहाँ पर भी एक बढ़िया अपॉर्चुनिटी झलक झलकती है मुझे। इन्फोसिस 1714 पे खरीदा गया है, इस समय ऊपर चला गया है, लगभग 1850 के आसपास या उस, उसको क्रॉस करके थोड़ा ऊपर गया है। तो इसमें मैं कहूँगा कि इन्फोसिस में इस समय पोजीशन बनाना सही नहीं है, लेकिन रिलायंस में, एक्सिस बैंक में, आईसीआईसीआई बैंक में और एचडीएफसी बैंक में तो बिल्कुल पोजीशन बनाना दुरुस्त होगा, क्योंकि म्यूचुअल फंड्स ने इतनी जोरदार खरीदारी करके रखी हुई है। और आपको क्या लगता है कि ये स्टॉक्स म्यूचुअल फंड्स क्या नुकसान में बेच कर जाएंगे? मुझे नहीं लगता है कि नुकसान में बेच कर जाएंगे, ठीक है, क्योंकि वो सबसे स्मार्ट प्लेयर्स होते हैं इस मार्केट के, हम तो उसके सामने कुछ भी नहीं है। अब टाटा कंसल्टेंसी सर्विस का देखिए price thirty five hundred thirty two, H C L technology ग्यारह सौ उनचालीस पे इन्होंने खरीदा है, महिंद्रा एंड महिंद्रा आठ सौ छत्तीस, एट थर्टी सिक्स पे, सन फार्मा सेवन फिफ्टी फोर पे खरीदा है और लार्सन एंड टुब्रो सत्रह सौ चौंसठ, सेवनटीन हंड्रेड सिक्सटी फोर पर खरीदा है। यहाँ से इसमें बढ़ोतरी है और लगभग 1870 के आसपास इस समय चला गया लार्सन एंड टुब्रो। थोड़ा और अप डाउन करके अगर कहीं आपको फिर से मिलता है 1700 के आसपास, 1750 में किसी बड़े फॉल में, तो आप ले सकते हैं, काफ़ी बढ़िया स्टॉक है। हिंदुस्तान यूनिलीवर देखिए 2318, मेरा बहुत फेवरेट स्टॉक है इस समय, मैं, मैं इस पर सबसे ज़्यादा बुलिश हूँ। अट्ठाईस, साढ़े अट्ठाईस सौ से गिरता हुआ, साढ़े अट्ठाईस सौ से गिरता हुआ इस समय ये बाईस सौ तक भी चला गया था, अभी तेईस सौ अठारह पे आपको मिल रहा है जोरदार बढ़िया प्राइस पर और बहुत ही जेन्युइन प्राइस पर हिंदुस्तान यूनिलीवर मिल रहा है। अपने प्राइस से करीब करीब 25-30% करेक्ट हो गया है और ऐसा मौका बार बार ये नहीं आता। तो अभी इसको खरीद के बैठिए और धीरे धीरे इसमें एक्यूमुलेट करिए। मैं ये नहीं कहूँगा कि लगातार इसमें बल्क बल्क बाइंग कर लीजिए, ऐसा बिल्कुल नहीं कह रहा हूँ। धीरे धीरे खरीदिए, क्योंकि मार्केट गिरेगा तो शायद अपॉर्चुनिटी ये दो हज़ार तक भी गिर सकता है।
ठीक है। हिंदुस्तान यूनिलीवर को इन्होंने तेईस सौ अठारह पे खरीदा, लेकिन देखिए बाईस सौ तक चला गया था, तो मुझे लगता है कहीं दो हज़ार तक भी शायद फॉल कर सकता है। स्टेट बैंक ऑफ इंडिया देखिए चार सौ इकसठ पे इन्होंने खरीदा है, इतना ही प्राइस ऑलमोस्ट अभी इस समय है, तो इसमें भी एक अच्छी अपॉर्चुनिटी है। टाटा स्टील देखिए एक हज़ार बहत्तर पे इन्होंने खरीदा है, यहाँ से स्लाइटली ऊपर दो परसेंट ऊपर लगभग ग्यारह सौ पंद्रह के आसपास आई होप अभी ये मिल रहा है। हिंडाल्को इंडस्ट्रीज चार सौ बारह पे इन्होंने खरीदा था, फिर किसी बड़े फॉल में अगर मिले तो इसको इस, इस प्राइस पर खरीद सकते हैं। अभी तो ये ऊपर चला गया है थोड़ा, फोर सेवेंटी के आसपास मिल रहा है। इंडसइंड बैंक देखिए आठ सौ चौरासी, ठीक है, इंडसइंड बैंक का आप जाके इसका टारगेट चेक करिएगा, बारह सौ के आसपास है, बारह सौ के आसपास। इसमें एक विसिल ब्लोअर वाली जो कहानी है ना वो निकल के आई थी, तब से इंडसइंड बैंक में स्लम्प चल रहा है। इसके बाद मैं मिड कैप स्टॉक्स आपको दिखा रहा हूं और ये देखिए इनके फेयर प्राइसेस कैसे हैं। देखिए इप्का लैबोरेटरीज इक्कीस सौ ग्यारह, two thousand one hundred eleven पर इन्होंने खरीदारी की है। जेनसार टेक्नोलॉजी 446 पर इस समय 470 के आसपास चल रहा है। एप्ला पोलो ट्यूब्स 922 पर, कमिंस इंडिया 879 पर, India Bulls housing finance 229 rupees पर इन्होंने खरीदारी की है म्यूचुअल फंड्स ने, और इमामी ने, इमामी को इन्होंने 529 पे खरीदा है। आरबीएल बैंक को इन्होंने एक सौ तिरासी पे उठाया है, 183 पे। कोरोमंडल इंटरनेशनल को 740 पे उठाया है। बिरला सॉफ्ट को 474 पर उठाया है। न्यूवोको विस्टास कॉर्प लिमिटेड ये 537 पर उठाया इन्होंने। ग्लेनमार्क फार्मा को 523 पर, फर्स्ट सोर्स सॉल्यूशन को 169 रुपीज़ पर, बाटा इंडिया को 1880 रुपीज़ पर, जेके सीमेंट को देखिए 3235 रुपीज़ पर और एलेम्बिक फार्मा को 806 रुपीज़ पर इन्होंने खरीदा है। तो ये सिर्फ आप अगर आपने पहले से खरीद रखा है तो आपको एक फेयर आइडिया हो जाएगा कि आप किस स्टॉक में आप फेयर वैल्यूएशन के आसपास हो और नहीं हो तो कौन सा फेयर वैल्यूएशन आप खरीदने के लिए कंसीडर कर सकते हो। स्मॉल कैप में देखिए इन्होंने 15 स्टॉक्स की बात की है। पहला है कल्पतरु पावर। गौर करिएगा ये सारे स्टॉक्स वो स्टॉक्स हैं जिनमें म्यूचुअल फंड्स ने जबरदस्त खरीदारी की है। तो ये स्टॉक्स सिर्फ इसलिए नहीं कि मैं फेयर प्राइस बता रहा हूँ, मैं ये स्टॉक्स इसलिए बता रहा हूँ आपको क्योंकि इनमें म्यूचुअल फंड्स ने सबसे ज़्यादा बढ़िया पोजीशन बनाया, सबसे स्ट्रॉन्ग। तो कल्पतरु पावर तीन सौ सतासी रुपये पर, M T R technology twenty one hundred three पर, ग्रैन्यूल्स इंडिया को 301 पर, तीन सौ एक रुपये पर, डीसीबी बैंक को देखिए एटी टू रुपीज़ पर किया है, सोलारा एक्टिव फार्मा बारह सौ तिहत्तर रुपये पर, जेके लक्ष्मी को 635 पर, डेल्टा कॉर्प को 246 पर इन्होंने खरीदा है, ई क्लर्क सर्विसेज को 2108 पर खरीदा है, बलरामपुर चीनी को 312 रुपये पर, मिंडा कॉर्प को एक सौ चौंसठ रुपये पर, स्ट्राइड्स फार्मा को चार सौ अठासी रुपये पर, आयन एक्सचेंज इंडिया को इन्होंने 2153 पर खरीदा है और अवंती फीड्स को 525 रुपये पर खरीदा है, इक्विटास स्मॉल फाइनेंस बैंक को इन्होंने 60 रुपये पे खरीदा है। तो ये इनके फेयर प्राइसेस थे। अगर आप चाहें तो इनको नोट डाउन भी कर सकते हैं, नहीं तो रिवाइंड करके आप इनको सुन भी सकते हैं।
देखिए, हमारा एक प्राइवेट व्हाट्सएप ग्रुप है और इस व्हाट्सएप ग्रुप में हम कई सारी फैसिलिटीज़ देते हैं। ये पैटर्न मेंबर्स के लिए है, बड़े ही नॉमिनल फीस पर हम इसका मेंबरशिप देते हैं। ट्वेंटी फोर इंटू सेवन आप मुझसे कॉन्टैक्ट में रहेंगे, अपने क्वेश्चंस पूछ सकते हैं। वीक में एक बार डायरेक्टली बात कर सकते हैं, वैसे आप कॉन्टैक्ट में तो रहेंगे ही ट्वेंटी फोर इंटू सेवन। मैं यहाँ पर काफ़ी यूनिक स्टॉक्स लाता हूँ जो जनरली आपको मार्केट में देखने को नहीं मिलेंगे और काफ़ी डीप रिसर्च करने के बाद ही मैं स्टॉक्स लाता हूँ। यहाँ जो हमारा टारगेट है वो है फिफ्टीन परसेंट पर क्वार्टर, हर एक तीन महीने में आपको पंद्रह परसेंट का गेन मिल जाए, ये हमारा टारगेट होता है। और यहाँ पर मैं कोई ज़्यादा ज्ञान तो नहीं देता, लेकिन मैं आपको स्टॉक स्पेसिफिक कुछ जानकारी देता हूँ और ऐसे स्टॉक्स ऑलमोस्ट हर डेली बेसिस पर लाता हूँ, कभी-कभी नहीं भी लाता हूँ। उन स्टॉक्स पर आप अगर ट्रेड करते हैं तो नॉर्मली पंद्रह परसेंट से बीस परसेंट हर एक तीन महीने में आप बना सकते हैं। कभी-कभी ऐसा पॉसिबल नहीं भी होता है क्योंकि आदमी हमेशा सही नहीं होता। देखिए, कुछ लोगों को ये डाउट हो सकता है, संदेह हो सकता है कि क्या सचमुच सारे स्टॉक्स मेरे फिफ्टीन परसेंट पर क्वार्टर देते हैं, तो मैं आपको बताऊंगा मेरे बहुत सारे स्टॉक ने इससे कहीं ज़्यादा, बहुत ज़्यादा सौ सौ परसेंट तक के गेन, इवन ज़्यादा दो दो सौ परसेंट तक के गेन। मैं आपसे गुजारिश करूंगा कि सबसे पहले आप मेरे बीस पचास सौ वीडियोस जाकर देखिए और स्ट्रिक्टली एग्जामिन करिए, तस्दीक करिए कि क्या सचमुच मेरे स्टॉक्स ने ऐसे गेन दिए हैं। और एक बार आप इंश्योर कर लें, सुनिश्चित कर लें। और आपको इस व्हाट्सएप ग्रुप में शामिल होना हो तो मैं आपको बता रहा हूँ, top share ideas at the rate Gmail dot com, ये मेरा ईमेल आईडी है और इस पर आप अपना नेम एंड मोबाइल नंबर मुझे सेंड कर दीजिए। मैं आपको एक लिंक भेजूंगा और जैसे ही नॉमिनल फीस आप पे कर देते हैं, इमीडिएटली आप व्हाट्सएप ग्रुप के मेंबर बना लिए जाते हैं, आपको अपडेट्स मिलने शुरू हो जाते हैं। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि आपको रेगुलर नोटिफिकेशंस मिलते रहें। और कम से कम लाइक करने में तो कोताही मत करिए। मिलता हूं आप लोगों से इसी तरह के एक जबरदस्त वीडियो में कल फिर से। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए, स्वस्थ रहिए और खुश रहिए। बहुत बहुत धन्यवाद। जय श्री राम।